अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं उबैद और आप देख रहे हैं TechSupport. दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। तो बस आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप अपने सेलफ़ोन के अंदर आपके पास जो वीडियोस होती हैं आप उनमें से MP3 मतलब कि ऑडियो को आप कैसे डिटैच कर सकते हैं। अब ऑडियो डिटैच का मतलब क्या होता है कि मतलब आपके पास कोई ऐसी वीडियोज़ हैं जिनकी आप वीडियो लाइक नहीं करते, लेकिन आप चाहते हैं कि उसके अंदर से MP3 जो ऑडियो है वो अलग हो जाए, तो आप कौन सा टूल यूज़ कर सकते हैं android के ऊपर जिसको यूज़ करके आप इजीली वीडियो से MP3 audio को आप डिटैच कर सकते हैं, निकाल के आप उसको एज अपने रिंग टोन भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप उसको अदर पर्पज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए बेसिकली एक टूल, एक एप्लीकेशन चाहिए। एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर के ऊपर मिलेगी। वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों से हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर नहीं हुए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन भी लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको बाकायदगी से मिलते रहें। तो वीडियो शुरू करते हैं और आपको मैं बताता हूं कि वीडियो के अंदर से आप MP3 audio को कैसे डिटैच कर सकते हैं, कैसे निकाल सकते हैं, कैसे स्किप आउट कर सकते हैं और आप उसको एज अ रिंगिंग टोन कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो को MP3 audio में कन्वर्ट करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत होगी। एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर के अंदर भी मिल जाती है। प्ले स्टोर में जाके अगर आप लिखेंगे वीडियो MP3 converter के नाम से तो बहुत सारी एप्लीकेशन आती हैं जो लेकिन मुझे सूट की है और जो मैं आपको बताऊंगा आपने वही इंस्टॉल करनी है। ये एप्लीकेशन है और इसके जो डेवलपर का नाम है वो फन डेव LLC के नाम से है। आपने ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेनी है। इस एप्लीकेशन की रेटिंग आपको मैं अगर दिखाऊं तो 4.4 रेटिंग है और 100 मिलियन से ज़्यादा इसके डाउनलोड्स हैं, आप देख सकते हैं। तो ये एप्लीकेशन आपने डाउनलोड कर लेनी है। सिंपली डाउनलोड करने के बाद आपको इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको ये कुछ परमिशन आपसे रिक्वायर करता है, आपने परमिशन और सिंपली इसको अलाउ कर देनी है, जिसमें आपकी वो गैलरी की और स्टोरेज की परमिशन होगी। तो गाइज़ परमिशन अलाउ करने के बाद वो आपसे एक कंफर्मेशन लेता है कि आप कैलिफोर्निया में तो नहीं रहते, तो सिंपली आपने इसको नो करना है और उसके बाद आपने ये लोकेशन की परमिशन भी इसको अलाउ कर देनी है। उसके बाद वो आपको एप्लीकेशन के इंटरफेस की तरफ ले जाता है। अब आपको मैं समझा देता हूँ कि इसका इंटरफेस क्या है। सिंपली आपके सामने जो ये आ रही है आपकी वीडियोज़ आ रही हैं जो आपके सेलफोन के अंदर वीडियोज़ होंगी। अगर आप इसको स्वाइप करेंगे तो आपको यहाँ पे वो ऑडियोज़ दिखाता है कि आपके सेलफोन के अंदर ऑडियोज़ कौन सी हैं। मतलब कि अगर आप चाहेंगे आपके पास एक ये गाना है तो आप इसको रिंगिंग टोन लगाना चाह रहे हैं तो आप सिंपली इस बेल के बटन के ऊपर प्रेस करके आप यहाँ पे उसको परमिशन अलाउ करके आप इसको अपने सेलफोन के ऊपर इस MP3 को, इस गाने को वन क्लिक के ऊपर आप रिंगिंग टोन भी लगा सकते हैं। उसके अलावा आप अगर वीडियो को कन्वर्ट करना चाह रहे हैं अब ऑडियो में, वो आपको मैं तरीका बता देता हूँ। आप अपनी गैलरी से यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप मैनुअली ऐड करना चाह रहे हैं तो सिंपली आपके पास यहाँ प्लस का आइकन आ रहा होता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद वो आपको आपकी गैलरी में ले जाता है और आपकी गैलरी में जाने के बाद आप यहाँ से अपनी वीडियो सेलेक्ट कर सकते हैं। वीडियो कोई भी सिलेक्ट करेंगे तो वो आपको दिखाता है कि आप कहाँ से कहाँ तक आप इसका mp3 convert करना चाह रहे हैं या ओवरऑल वीडियो का आप mp3 detach करना चाह रहे हैं। अब जैसे कि आपके सामने आपको बार दिख रही होगी, आप यहाँ से सिलेक्शन भी कर सकते हैं कि आप कहाँ से लेके कहाँ तक mp3 convert करना चाह रहे हैं। अगर आप पूरी वीडियो का करना चाह रहे हैं तो आप पूरी वीडियो का कर सकते हैं। उसके बाद वो आपको converter का ऑप्शन दे रहा होगा आपके सामने, यहाँ पे वो आपको mp3 के ऊपर आपको ऑलरेडी चेक है। अगर आप इसको वीडियो में करना चाह रहे हैं तो ऑलरेडी ये वीडियो में है तो नहीं होगा। अगर आप इसको mp3 में कन्वर्ट करना चाह रहे हैं, सिंपली mp3 पे ही आप इसको चेक रखिएगा। उसके बाद आपने इसकी जो फॉर्मेट रखनी है वो mp3 रखनी है। फॉर्मेट mp3 रखने के बाद आपने इसकी बिट सेट करनी है। बिट आपने या तो 128 सेलेक्ट करनी है या फिर 256, बस इन दोनों में से आपने बिट सेलेक्ट करनी है। 128 वैसे जो होती है नॉर्मली चलती है, 128 KB per second bit select करने के बाद सिंपली आपने इसको कन्वर्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है, तो आपकी जो वीडियो है वो आपकी ऑडियो में कन्वर्ट होना शुरू हो जाती है। और जैसे ही कन्वर्जन कंप्लीट होगी तो आपकी जो वीडियो है वो ऑडियो में कन्वर्ट हो जाएगी और आपकी वो डिटैच होकर आपकी ऑडियो फाइल में भी आपको शो होगी। अगर हम यहाँ देखें तो आपके बिल्कुल सामने है कि ये हमारी ऑडियो का ऑप्शन था और यहाँ पे वो जो हमारी वीडियो थी वो mp3 में कन्वर्ट होकर आपको यहाँ पे विजिबल है। अगर आप चाह रहे हैं कि यहाँ पे अब इस mp3 को आप रिंगिंग टोन बनाना चाह रहे हैं तो सिंपली आप वन क्लिक के ऊपर आप यहाँ परमिशन अलाउ करके आप इसको अपने सेलफोन की रिंगिंग टोन भी बना सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है। अगर कुछ सेटिंग वगैरह करना चाह रहे हैं तो सेटिंग पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे वो आपको आपकी पूछता है कि आप अपनी ऑडियो को कहाँ लाना चाह रहे हैं कन्वर्ट करके, तो आप यहाँ से मैनुअली सिलेक्शन भी कर सकते हैं कि आप किस फोल्डर में रखना चाह रहे हैं। उसके अलावा अगर आप यहाँ से गाने वगैरह भी शेयर करना चाह रहे हैं तो आप इजीली यहाँ से गाने भी शेयर कर सकते हैं। तो ये एक अच्छी एप्लीकेशन है जिसको यूज़ करके आप वीडियोस को mp3 में कन्वर्ट कर सकते हैं। एज वेल अगर आपको कोई वीडियो का ऐसा म्यूज़िक पसंद आ गया और आप चाहते हैं कि उस म्यूज़िक को अलग करके आप उसको रिंग टोन बनाना चाह रहे हैं तो आप इस एप्लीकेशन के थ्रू ईजिली बना सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक के बटन के ऊपर ज़रूर प्रेस कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।